Hello everyone, welcome to my YouTube channel. और आज हम ये डिस्कस करने वाले हैं कि हम बिना किसी ऐप के कोई भी डॉक्यूमेंट को कैसे स्कैन कर सकते हैं और कैसे उसको अपने google drive में सेव कर सकते हैं। क्योंकि नॉर्मली आजकल जब बच्चे एग्ज़ाम दे रहे हैं तो जैसे पहले की तरह सिर्फ मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आते थे, अब कुछ सब्जेक्टिव क्वेश्चंस भी एग्ज़ाम क्वेश्चन पेपर में ऐड किए जाते हैं। तो अगर एक से ज़्यादा क्वेश्चंस होते हैं तो स्टूडेंट्स नॉर्मली क्या करते हैं कि उसके लिए मल्टीपल इमेज फ़ाइल बनाते हैं और फिर उसको अपलोड करते हैं, जिससे स्टूडेंट को भी प्रॉब्लम होती है और टीचर्स को भी प्रॉब्लम होती है इवैल्यूएशन के लिए। तो सबसे बेस्ट जो ऑप्शन होता है कि हम स्कैन डॉक्यूमेंट को स्कैन करके अपने आंसर्स को स्कैन करके अपलोड करें। तो अगर आपके पास कोई ऐप अवेलेबल नहीं भी है, इसके बावजूद भी हम अपने डॉक्यूमेंट को स्कैन कर सकते हैं। तो let us discuss how we can scan our documents without downloading downloading any app. Okay, so हम सबके मोबाइल में google drive प्रेजेंट है। तो आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको माई ड्राइव को ओपन करना है। जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, यहाँ पे माई ड्राइव ओपन है और बॉटम राइट कॉर्नर में आपको एक प्लस का सिंबल दिख रहा होगा। तो आपको क्या करना है कि वो प्लस के सिंबल को आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे, आपके सामने देखिए यहाँ पे एक स्कैन का ऑप्शन आ रहा है, फोल्डर है, अपलोड है और स्कैन ऑप्शन है। इस स्कैन से जब हम अपने डॉक्यूमेंट को स्कैन करते हैं तो सारे के सारे डॉक्यूमेंट्स हमारे बाय डिफ़ॉल्ट माई ड्राइव में ही सेव हो जाते हैं। ठीक है, तो जब आप इसको सर्च करने की कोशिश कीजिएगा तो आप अपने गैलरी में या फ़ोन में सर्च नहीं कीजिएगा, ये ऑटोमेटिकली जाके सेव होगा माई ड्राइव में। वहाँ से आप इसको बाद में सेव कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं, या तो इसके लिंक को डायरेक्ट आप शेयर कर सकते हैं जहाँ भी आप शेयर करना, जिनके साथ भी आप शेयर करना चाहते हैं। तो पहले हम देखते हैं कि स्कैन होता कैसे है। तो स्कैन पे क्लिक करने के बाद आपके सामने ये ऑप्शन ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे आप ये बटन को क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद इसमें बहुत सारी सेटिंग्स आप कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हो कि इसने कंप्लीट स्कैनिंग नहीं की है। तो हम क्या करेंगे, ऊपर में आप देख सकते हो क्रॉप का ऑप्शन है। ऊपर में तीन चीज़ें आ रही हैं। एक तो हमारे फाइल का नाम आ रहा है, दूसरा क्रॉप का ऑप्शन आपको दिख रहा है जो स्क्वायर सिंबल बना हुआ, जो क्रॉप का सिंबल बना हुआ है, और तीसरा कलर हम सेट कर सकते हैं। तो पहले मैं आपको बताती हूँ इस फाइल नेम को रीनेम करके। तो आप यहाँ पे जो स्कैन लिखा हुआ है आप उसको क्लिक कीजिए। आप देखो यहाँ पे आप अपने फ़ाइल को रीनेम कर सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक नया नाम दे देती हूँ डेमो, और मैंने प्रेस कर दिया ओके। तो अभी फ़ाइल नेम मेरा चेंज हो गया। अभी चूँकि इसने मेरी कंप्लीट डॉक्यूमेंट को स्कैन नहीं किया तो इसके लिए मैं क्रॉप ऑप्शन में सेलेक्ट करूँगी। यहाँ पे जो आपको दिख रहा है स्क्वायर सिंबल ऊपर डेमो पीडीएफ के साइड में, यहाँ पे उसको हम क्लिक कर लेंगे। अब आप देख सकते हो कि ये जो बटन्स, जो आपको राउंड बटन्स दिए गए हैं, ये एक हैंडलर की तरह काम करता है जिसको आप सेट कर सकते हो ताकि आप अपने डॉक्यूमेंट्स जो भी जितना पोर्शन भी आप चाहते हो उसके अकॉर्डिंगली आप क्रॉप कर सकते हो। तो मुझे पूरा का पूरा चाहिए तो मैं उसके अकॉर्डिंगली रिसाइज़ कर ले रही हूँ इस हैंडलर को यूज़ करके। तो आप मनचाहा हिस्सा भी आप स्कैन कर सकते हो यहाँ से। तो यहाँ पे मैंने कर लिया। अब जितनी पोर्शन आपको डॉक्यूमेंट की चाहिए थी उतनी अगर स्कैन हो गई है तो नीचे आपको एक टिक मार्क का सिंबल दिख रहा होगा, आप उस टिक मार्क को क्लिक कर सकते हैं। तो जैसे ही आप टिक मार्क को क्लिक करेंगे ये आपका हो गया स्कैन। अब यहाँ पे एक तीसरा ऑप्शन जो मैंने कहा था कलर की सेटिंग, यहाँ पे आपको दिख रहा होगा कि एक कलर प्लेट का सिंबल बना हुआ है, जहाँ पे क्रॉप का साइन था वहीं पे एक कलर पैलेट का सिंबल बना हुआ है। उसको अगर हम क्लिक करेंगे तो आप देखो colour drawing, colour, black and white option है। मैं यहाँ पे कलर ऑप्शन चूज़ कर ले रही हूँ। ठीक है, अब सारी चीज़ें होने के बाद ये हमारा सेट हो गया है। अब चूँकि हम डॉक्यूमेंट स्कैन कर रहे हैं तो हमारे पीडीएफ में एक से ज़्यादा फाइल्स हो सकते हैं, तो ये मेरे पहले पेज की स्कैनिंग थी। अब अगर दूसरा पेज भी इस डॉक्यूमेंट में ऐड करना है तो हम यहाँ पे प्लस सिंबल पे क्लिक करेंगे। आप नीचे देख सकते हो यहाँ पे प्लस का सिंबल है। ओके, और कुछ बातें, यहाँ पे थ्री डॉट्स हैं। थ्री डॉट्स में आप देख सकते हो क्लिक करने के बाद पर्टिकुलर पेज डिलीट हो सकता है, आप रीनेम कर सकते हैं। आप कभी-कभी स्कैन करते वक्त पेज रोटेट हो जाता है तो उसको आप वापस से अपनी किसी रिक्वायरमेंट के हिसाब से रोटेट करना चाहते हैं तो आप रोटेट पेज पे क्लिक कर सकते हैं। अब ये एक पेज मैंने स्कैन किया, अगर दूसरा पेज को स्कैन करना है तो नीचे में आप देख सकते हो प्लस सिंबल आपको दिख रहा होगा, आप प्लस सिंबल को क्लिक कीजिए और यहाँ पे नेक्स्ट पेज को हम यहाँ पे वापस से स्कैन कर सकते हैं। सेम प्रोसेस, सेम स्टेप्स हम फिर से फॉलो करेंगे। यहाँ पे मैं फिर से ये क्लिक कर रही हूँ बटन, ये जो कैमरे का बटन है मैं इसे क्लिक कर रही हूँ। क्लिक करते ही आप देखो ये आ गया है। ठीक है, वापस से इसको हम क्रॉप करके अपने पोर्शन को हम वापस से रिडिफाइन कर सकते हैं। सिर्फ ये जो हैंडलर दिए गए हैं इसको आपको ड्रैग करना है, जितना पोर्शन आप चाहते हो उतना पोर्शन ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाएगा। मनचाहा पोर्शन अगर सेलेक्ट हो गया है तो हम यहाँ टिक मार्क पे क्लिक कर देंगे। टिक मार्क क्लिक करने के बाद एक बार हम अपने कलर को चूज़ कर लेते हैं। मैं यहाँ पे ठीक है, अब मान लीजिए कि यही दो पेजेस मुझे स्कैन करने थे। जितने पेजेस आपको स्कैन करने हैं आप ये प्लस क्लिक कर करके उतने पेजेस आप स्कैन कर सकते हैं। एक बार सारे पेज आपने स्कैन कर लिए तो आप ये टिक मार्क पे क्लिक कर दीजिएगा। आप देख लीजिए नीचे आपको दिखा रहा है टू बाई टू, मतलब टोटल नंबर ऑफ़ पेजेस जो हमने स्कैन किए हैं वो दो पेजेस हमने स्कैन किए हैं। तो अब मुझे और स्कैनिंग नहीं करनी है तो मैं यहाँ पे टिक मार्क पे क्लिक कर दूँगी। टिक मार्क पे क्लिक करते ही आप देखिए यहाँ पे हमारे माई ड्राइव में एक पीडीएफ फाइल बन चुकी है जिसका नाम है demo dot P D F. But अभी तक ये हमारे google drive में अपलोड नहीं हुआ है। तो नॉर्मली मेरी ऐसी सेटिंग है कि वाईफाई से ही अपलोड होगा, तो इसको मैं मोबाइल डाटा के थ्रू भी अपलोड कर सकती हूँ। जस्ट यहाँ पे रिफ़्रेश बटन को क्लिक करना है। ये जो आपको रिफ़्रेश बटन दिख रहा है, यहाँ पे एक क्रॉस बटन दिख रहा है, एक रिफ़्रेश बटन दिख रहा है। ये रिफ़्रेश रीलोड बटन को अगर मैं क्लिक करूँगी तो ये मेरे माई ड्राइव में सेव हो जाएगा। तो आपको ये चेक करना है कि ये माई ड्राइव में अपलोड हुआ है या नहीं हुआ है। तो मैं इसे रिफ़्रेश कर दे रही हूँ। रिफ़्रेश होते ही आप देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन दिखा रहा है वेटिंग टू अपलोड, और ये थोड़ा सा वक्त लेगा, उसके बाद ये फाइल हमारी माई ड्राइव में अपलोड हो जाएगी। अपलोड होने के बाद इसको चाहे तो हम अपने फ़ोन में डाउनलोड कर सकते हैं, या तो इसके लिंक को हम किसी के साथ शेयर कर सकते हैं ताकि कोई भी दूसरा यूज़र इस फाइल को एक्सेस कर सकता है। तो ये फिर मल्टीपर्पज़ के लिए हमारा कभी भी यूज़ हो जाएगा। लेकिन इसमें एक चीज़ ये है कि हमें कोई भी ऐप अलग से डाउनलोड नहीं करने की ज़रूरत पड़ी और काफ़ी ईज़िली कन्वीनियंटली हम इस माई ड्राइव के थ्रू अपने डॉक्यूमेंट्स को स्कैन कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रीलोड करने के बाद ये जो डॉक्यूमेंट है ये हमारा डॉक्यूमेंट अपलोड हो रहा है। ओके, तो अपलोड होने के बाद फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि इसको हम कैसे डाउनलोड कर सकते हैं या इसकी जो शेयरेबल लिंक होती है उसे हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं, उसके थ्रू हम कैसे एक्सेस कर सकते हैं ताकि दूसरे यूज़र्स के थ्रू अगर हमें बिना डाउनलोड किए इसे शेयर करना है तो वो लिंक हम कहाँ से लाएंगे। तो ऑलरेडी वो अब हमारा अपलोड हो गया है। एक बार मैं इसे रिफ़्रेश करती हूँ ताकि वो फाइल हमें यहाँ पे बिल्कुल क्विक एक्सेस में ये विजिबल हो जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे फाइल आ चुका है demo dot P D F. Okay, तो यहाँ पे अगर मैं इसे ओपन करूँगी तो यहाँ पे दो पेजेस हमें दिखेंगे क्योंकि हमने दो पेजेस ऑलरेडी इसमें स्कैन करके रखे थे। तो जैसा मैंने आपको बताया था, आप कलरफुल स्कैनिंग चाहते हैं आप कलरफुल स्कैन कर सकते हैं, आप ब्लैक एंड वाइट स्कैन करना चाहते हैं आप ब्लैक एंड वाइट स्कैन कर सकते हैं। अब अगर आप इसे डाउनलोड करना चाहेंगे आप इसको क्लिक करके रखेंगे, यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन है। ये डाउनलोड का ऑप्शन क्लिक करते ही ये आपके फ़ोन में डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप इसकी लिंक को सिर्फ शेयर करना चाहते हैं, आपको करना होगा लिंक शेयरिंग को ऑन करना होगा और यहाँ पे कॉपी लिंक आप करेंगे और जिसको भी आप भेजना चाहते हैं उसके पास व्हाट्सएप में, व्हाट्सएप के थ्रू या मेल के थ्रू आप जहाँ जहाँ से भी शेयर करना चाहते हैं आप बस पेस्ट कर देंगे, वो लिंक वहाँ पेस्ट हो जाएगा।